Namakpara. Hi, welcome to Sanjeev Kapoor Khazana. मैं हूँ chef Rahil और आज हम बनाएंगे Namakpara. इसे बनाने के लिए हमें चाहिए आधा कप आटा, आधा कप मैदा और डस्टिंग के लिए मैदा, आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर, तीन बड़े चम्मच देसी घी, नमक स्वाद अनुसार, आधा छोटा चम्मच अजवाइन। सबसे पहले हम अजवाइन को क्रश करेंगे। इसे क्रश करने से इसका फ्लेवर और भी बढ़िया होता है। हम ओवन को प्री हीट करेंगे 200 डिग्री सेल्सियस पे। अब लीजिए एक बड़ा मिक्सिंग बोल, इसमें हम डालेंगे आटा, मैदा और बेकिंग पाउडर और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब डालिए देसी घी। अब इसे हल्के हाथों से मिला लीजिए जब तक इसका टेक्सचर ब्रेड क्रम्स की तरह ना हो जाए। ये देखिए, अब इसका टेक्सचर ब्रेड क्रम्स की तरह हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, अजवाइन और इसे भी अच्छी तरह से मिला लीजिए। अब इसमें हम डालेंगे ठंडा पानी और इसे हम अच्छी तरह से गूंद लेंगे। इसका हम सख्त डो बना लेंगे। लीजिए, अब हमारा डो तैयार है। इसे हम अभी कवर करेंगे और 15 मिनट के लिए साइड में रखेंगे। लीजिए, 15 मिनट पूरे हो गए। अब हम इसे बेलेंगे और इसे डायमंड शेप में काट के इसे हम बेक करेंगे। सबसे पहले रोलिंग बोर्ड डस्ट कर लीजिए। ये हम इसलिए कर रहे हैं ताकि इस पे कोई आटा चिपके ना। अब हम इसे बेलेंगे और बेलते वक्त ये ध्यान रखें कि आप इसे पतला ना बेलें। चाकू के सहायता से अब हम इसके डायमंड शेप काटेंगे। ये डायमंड कटे हुए नमक पारे को एक बेकिंग ट्रे में रखेंगे। ये बेकिंग ट्रे हमने पहले से डस्ट कर लिया है ताकि इस पे Namakpara चिपके ना। इसी तरह से आप बाकी के डो को भी बेल लीजिए। लीजिए, अब हमारा Namakpara ओवन में जाने के लिए तैयार है। इसे हम ओवन में डालेंगे। अब हम इसे ओवन में 15 से 20 मिनट के लिए पकाएंगे। अगर आपके पास घर पे ओवन ना हो तो आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं और इसे आप स्टोर करके रखिए एक एयर टाइट कंटेनर में और जब भी आपका मन चाहे आप इसे खाइए।